Good morning students, welcome to English Pur class. Friends, English Pur की इस क्लास में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स you know कि हम लोग टेंस पढ़ रहे हैं और टेंस के आज छठे क्लास में हम लोग पढ़ेंगे present perfect continuous tense. Friends, आपको पता है कि यह इंपॉर्टेंट क्लास चल रहा है और आप सबको इस क्लास को ज्वाइन करनी चाहिए। यदि आप पिछले क्लास को ज्वाइन नहीं किए थे तो उसका लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाकर वहाँ प्राप्त करिए फ्रेंड्स। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है from your examination point of view, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन भी बताए हैं जो आप देखेंगे और ट्रांसलेशन भी आपको बहुत अच्छा से बताया गया, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं इसमें सबसे बड़ी बात है कि आपको एकदम क्लियर कर दिया हूँ कि सिंस और फॉर का प्रयोग कहाँ करते हैं, क्योंकि बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं जो आज तक कन्फ्यूज में रहते हैं कि sir where we use since and for, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए हम शुरू करते हैं इस क्लास को जिसका नाम है आज की क्लास में प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। देखिए आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, डिफिनीशन लिखा हुआ है, that an action is started before some time and is is still continuous is called present perfect continuous tense. इसका मतलब हुआ फ्रेंड्स कि जो काम कुछ समय पहले शुरू हो गया हो और अभी भी जारी है उसको फ्रेंड्स हम बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। जैसे आप पूछेंगे कि इसका मतलब कैसे हुआ या इसका मतलब क्या हुआ, तो मान लीजिए कोई काम एक मिनट पहले शुरू हुआ हो, एक सेकेंड, दो सेकेंड, दस दिन, बीस दिन, पचास दिन, दो सौ वर्ष है ना, चाहे चार वर्ष, पाँच वर्ष पहले शुरू हो गया और अभी भी जारी है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। मैं समझता हूँ कि आप समझ गए होंगे। हमने क्या आपको समझाया प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का डेफिनेशन, कि कोई भी काम कुछ देर पहले शुरू हुआ, कुछ देर का मतलब आप समझ लीजिए जब भी भी हो, ठीक है ना, घंटा पहले, मिनटों पहले, बरसों पहले, महीनों पहले, पहले शुरू हुआ हो और अभी भी वह काम जारी है, तो उसको हम क्या बोलते हैं friends, present perfect continuous tense. मैं एक बात आपसे बताना चाहता हूँ, यहाँ डेफिनेशन के कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देना उचित समझा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए आपका यहाँ आइडेंटिटी लिखा हुआ है, आपको पता है ना प्रेजेंट कंटिन्यूअस का, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का आइडेंटिटी क्या होता है आप जानते हैं, रहा है, रही है, रहे हैं, ठीक है ना। तो उसी में लिखा हुआ है रहा है, रही है प्लस टाइम डाल देंगे तो आप जान लीजिए कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आइडेंटिटी हो जाएगा। आप कहेंगे कैसे, जैसे मान लीजिए कि अगर एक ट्रांसलेशन मैं यहाँ लिखूँ कि मैं पढ़ा रहा हूँ, क्या लिखूँ फ्रेंड्स, मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आप कहेंगे कि I am teaching. क्या करेंगे फ्रेंड्स, I am teaching. लेकिन वही कह दें कि मैं सुबह से पढ़ा रहा हूँ, सुबह से तो पढ़ाते नहीं हो, कहिएगा बात उसकी नहीं है। मान लीजिए आप एक घंटे से पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना, और कह दें कि मैं एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ, तो जो रहा हूँ उसी में सिर्फ टाइम जोड़ दिए हैं, क्या जोड़ दिए हैं, टाइम। तो यह क्या हो गया friends, present perfect continuous tense हो गया। तो मैं पढ़ा रहा हूँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, लेकिन उसी में अगर कह दें मैं एक घंटे से पढ़ा रहा हूँ, मैं चार बजे से पढ़ा रहा हूँ, मैं दो घंटे से पढ़ा रहा हूँ, तो वो क्या हो गया, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो गया। इसकी चर्चा मैं आगे किया हूँ, आइए तब तक मैं आपको समझा रहा हूँ इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। देखिए स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, सब्जेक्ट लिखा है और हैज़ हैव लिखा है। आपको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बताया गया था कि हैज़ किसके साथ यूज करेंगे और हैव किसके साथ यूज करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। जब भी थर्ड पर्सन आएगा, ही आएगा, सी आएगा, ईट आएगा, है ना, या कोई सिंगुलर नाउन आएगा तो उसके साथ हम हैज़ का प्रयोग करेंगे। और जब भी कोई प्लुरल आएगा, आई आएगा, यू आएगा, ठीक है ना, दे आएगा या कोई नाम आएगा, उसके साथ हैव लगाएंगे। बिन सबके साथ लगाएंगे, उसके बाद भरपूर लगाएंगे। हम आगे क्लास में बताएंगे, इसी क्लास में बताएंगे कि सिंस और फॉर का प्रयोग कहाँ करते हैं। उसके बाद टाइम लिखेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है सब्जेक्ट हैज़ हैव नॉट लिखा है। अब बिन और हैज़ हैव के पहले नॉट लगा देना है, मतलब बीच में लगा देना है, और बिन के बाद भरपूर लगाना है, सिंस फॉर प्लस टाइम लगाना है। और इसी हैज़ हैव को बाहर निकाल दीजिए, सब्जेक्ट को अंदर कर दीजिए, तो आपका इंट्रोगेटिव हो गया है ना। और इसी हैज़ हैव के पहले डब्ल्यू एच वर्ड्स जोड़ दीजिएगा, मैं आपको शुरू से ही बताते आ रहा हूँ, तो उसमें क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, डब्ल्यू एच वर्ड्स का स्ट्रक्चर हो जाएगा। अब आइए मैं आपको समझाता हूँ सिंस का प्रयोग कहाँ करते हैं और फॉर का प्रयोग कर, कहाँ करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। मान लीजिए मैं एक छोटा सा एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि what is the smallest unit of the time, ठीक है ना फ्रेंड्स, मतलब टाइम का सबसे स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होता है, मतलब टाइम का सबसे छोटी इकाई क्या होती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप कहेंगे सर सेकेंड होता है, क्या होता है सेकेंड, उसके बाद मिनट आता है, उसके बाद घंटा आता है ना। तो सेकेंड अगर जिस सेंटेंस में आ जाता है, अब कहेंगे सेकेंड का मतलब, सेकेंड का मतलब समझिए, सेकेंड का मतलब जैसे दस सेकेंड, पाँच सेकेंड, पंद्रह सेकेंड, बीस सेकेंड, पच्चीस सेकेंड अगर आ गया, जैसे मान लीजिए कि मैं पाँच सेकेंड से इस चीज़, चीज़ को समझा रहा हूँ, तो I have been convincing for this things for five second, ठीक है ना। तो उसमें आप किसका प्रयोग करेंगे, सेकेंड की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसमें आप जो है फॉर का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना, फॉर का यूज करेंगे। अब देखिए सेकेंड के बाद से आपको पता है कि मिनट होता है, है ना। मान लीजिए साठ सेकेंड हो गया तो कोई चीज़ एक मिनट हो गया, तो अगर दस मिनट आ गया, पाँच मिनट आ गया, दो मिनट आ गया, एक मिनट आ गया, पच्चीस मिनट आ गया, चालीस मिनट आ गया, अगर किसी सेंटेंस में, जैसे मैं दस मिनट से आपसे बात कर रहा हूँ तो I have been talking you for ten minutes, ठीक है ना, तो आप वहाँ किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, मिनट्स आ जाएगा जिस सेंटेंस में, वहाँ किसका प्रयोग करेंगे, फॉर का यूज करेंगे, ठीक है ना। अब जान लीजिए कि मिनट के बाद से आवर्स होता है, क्या फ्रेंड्स, आवर्स। जैसे मान लीजिए एन एच, अगर यहाँ कहीं लिखा है एन एच का मतलब तो समझ लीजिए एक घंटा, अब टू आवर्स दिया रहेगा तो उसमें किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, आवर्स में हम फॉर का यूज करेंगे। तो सेकंड के साथ, मिनट के साथ, घंटा के साथ क्या यूज किए, फॉर। लेकिन जिस सेंटेंस में बजे आ गया, जैसे सात बजे, पाँच बजे, दो बजे, चार बजे, छः बजे, जैसे मैं चार बजे से पढ़ा रहा हूँ तो I have been teaching you since four o'clock, ठीक है ना। तो वहाँ किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, चार बजे से आ गया, तीन बजे से आ गया, तो वहाँ किसका प्रयोग करेंगे, सिंस का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ आप सेकेंड से लेकर मिनट तक समझ गए और यहाँ बजे तक समझ गए। अच्छा लग रहा है आपको क्लास, बताइए कमेंट करके कैसा लग रहा है, ठीक है ना फ्रेंड्स। अब मान लीजिए कि घंटा के बाद, बजे के बाद डे होता है ना, तो जब भी डे आता है, जैसे one day, two day, three days, four days, five days, है ना, ट्वेंटी डेज, अगर डेज आ गया, क्या आ गया फ्रेंड्स, डेज आ गया, तो वहाँ हम फॉर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, फॉर का यूज करते हैं। अब डेज के बाद, सेवन डेज के बाद वन वीक होता है, अगर किसी सेंटेंस में वन वीक आ गया, टू वीक्स आ गए, है ना, तो वहाँ हम किसका प्रयोग करेंगे, किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, फॉर का यूज करेंगे, है ना। जैसे मैं एक सप्ताह से टेंस पढ़ा रहा हूँ, तो I have been teaching for, I have been teaching tense for a week, है ना, फॉर अ वीक मतलब मैं एक सप्ताह से क्या पढ़ा रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं एक सप्ताह से टेंस पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। अब देखिए थोड़ा इधर हम चलते हैं, जैसे डेज आ जाएगा तब फॉर का यूज करेंगे, लेकिन नेम ऑफ डेज आ गया, क्या आ गया फ्रेंड्स, नेम ऑफ डेज। जैसे दो दिन चार दिन आ गया तो आप वहाँ फॉर यूज कर ले, लेकिन वहीं मंडे ट्यूसडे आ गया, मतलब दिन का नाम आ गया, है ना, दिन वाला नाम आ गया, जैसे मंडे आ गया, ट्यूसडे आ गया, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, है ना, तो वहाँ आप किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, सिंस का प्रयोग करेंगे। जैसे वह सोमवार से बीमार है, कम से कम दसन बार परीक्षा में क्वेश्चन आया हुआ है कि वह सोमवार से बीमार है, तो he has been ill since Monday, याद रखिएगा, ये ट्रांसलेशन आता है। अब देखिए, अब वीक तो आ गया, अब हम बात करते हैं मंथ, है ना, चार सप्ताह के बाद एक मंथ होता है, तो एक मंथ अगर आ गया, है ना, टू मंथ्स आ गया, फाइव मंथ्स आ गया, तो वहाँ किसका प्रयोग करेंगे, फॉर का प्रयोग करेंगे। लेकिन यहाँ देखिए क्या लिखा है सिंस में कि नेम ऑफ मंथ आ गया, जैसे जनवरी आ गया, फरवरी आ गया, मार्च आ गया, अप्रैल आ गया, मई आ गया, है ना, जून आ गया, इस तरह से अगर आ गया, नेम ऑफ मंथ आ गया, महीना के नाम के पहले हम किसका प्रयोग करते हैं, सिंस। दिन के नाम के पहले किसका प्रयोग करते हैं, सिंस। लेकिन दिन के लिए, महीना के लिए, साल के लिए, सप्ताह के लिए, है ना, किसका प्रयोग करते हैं फ्रेंड्स, फॉर का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। जैसे ईयर्स लिखा है, जैसे टू ईयर्स, थ्री ईयर्स, जैसे मान लीजिए आप I S C second year में एक साल से पढ़ रहे हैं, तो you have been studying in I S C second year for one year, ठीक है ना, आप यहाँ यूज करेंगे किसका, फॉर का, ठीक है ना। अब देखिए मान लीजिए नेम ऑफ ईयर आ गया, आपको याद है ना, जैसे मान लीजिए नेम ऑफ ईयर आ गया nineteen sixty five, nineteen sixty five, मैं क्या लिख रहा हूँ फ्रेंड्स, नाइनटीन सिक्सटी फाइव, यह इसलिए इंपॉर्टेंट है, war between India and Pakistan, है ना, nineteen sixty two war between India and China, है ना, नाइनटीन नाइन्टी नाइन, है ना, उन्नीस सौ निन्यानवे, याद कीजिए कारगिल वार, ठीक है ना, टू थाउजेंड सेवन याद कीजिए, है ना, two thousand eleven first world, second world, world cup, मान लीजिए इस तरह के आ गया, दो हज़ार दस आ गया, है ना, तो वहाँ आप किसका प्रयोग करेंगे, जैसे आपके पिताजी दो हज़ार पाँच से एस बी आई में काम कर रहे थे, your father has been working in S B I since two thousand five, है ना, इस तरह का सेंटेंस आप सिंस का प्रयोग करेंगे। अब देखिए ये तो आपका दिन महीना साल हो गया, लेकिन और कहाँ हम प्रयोग करते हैं सिंस का, जैसे सुबह आ गया मॉर्निंग, जैसे वह सुबह से टहल रहा है तो he has been, he has been walking since morning, है ना, दोपहर आ गया, है ना, जैसे वह दोपहर से खेल रहा है तो he has been playing since, है ना, नून, नून का मतलब क्या होता है, दोपहर, इवनिंग आ गया, है ना। इसके साथ साथ चाइल्डहुड आ गया, क्या आ गया फ्रेंड्स, चाइल्डहुड, जैसे वह बचपन से अंधी है, कई बार ट्रांसलेशन आया है, वह बचपन से अंधी है, तो लिखेंगे शी हैज़ बीन क्या, ब्लाइंड सिंस चाइल्डहुड, वह बचपन से अंधी है। चाहे मान लीजिए ट्रांसलेशन आ गया, वह बचपन से अपने माता पिता की सेवा कर रही है, है ना, जैसे तो, तो इसका ट्रांसलेशन आप कैसे बनाएंगे, she has been serving her parents since childhood, है ना, she has been serving her parents since childhood. तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सिंस और फॉर का यूज कहाँ करेंगे अब आप नहीं भुला पाएंगे लाइफ में कभी भी, ठीक है ना। अब देख लीजिए फिर से एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ, यदि मिनट आ गया, सेकेंड आ गया, दिन आ गया, महीना आ गया, साल आ गया, है ना, तो वहाँ हम किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, फॉर का। लेकिन वही दिन का नाम आ गया, साल का नाम आ गया, महीना का नाम आ गया, मॉर्निंग आ गया, सुबह आ गया, शाम आ गया, बचपन आ गया, बजे आ गया, तो वहाँ किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स, सिंस का प्रयोग करते हैं। आइए फ्रेंड्स अब इस पर मैं कुछ आपको ट्रांसलेशन दिखा देता हूँ। देखिए अब इसके बाद ट्रांसलेशन में तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ लिखा हुआ है वह बचपन से अंधा है, ठीक है ना। चूँकि ट्रांसलेशन में बता रहा हूँ present perfect continuous tense का, तो कैसे आपको पता चलेगा कि वह यह ट्रांसलेशन जो है present perfect continuous tense में है। तो इसे सबसे बड़ी आसानी होगी आपको समझने में कि उसमें टाइम लगा रहेगा, है ना। टाइम चाहे एक दिन लगा, दो दिन लगा, बचपन लगा, जवानी लगा, कुछ भी लगा, है ना, उसमें टाइम लगा रहेगा। तो आप समझ लेंगे कि किसका प्रयोग हुआ है friends, present perfect continuous tense का। तो उसमें सब्जेक्ट के अनुसार हैज़ बीन और have been जरूर लगाएंगे। दूसरी बात है कि भरपूर हम कहाँ लगाते हैं, जहाँ वर्ब आता है, लेकिन जहाँ <coughs> जहाँ एडजेक्ट एडजेक्टिव आता है वहाँ हम भरपूर नहीं लगाते। एडजेक्टिव जैसे मान लीजिए बचपन से अंधा है, सोमवार से बीमार है, है ना, लंगड़ा है, बहरा है, तो वहाँ हम भरपूर नहीं लगाते हैं, क्योंकि वो सब क्या होता है फ्रेंड्स, वो सब होते हैं, वे सब होते हैं क्या, एडजेक्टिव होते हैं, ठीक है ना। तो अब लिखेंगे वह बचपन से अंधा है, तो सबसे पहले लिखेंगे ही हैज़ बीन लगेगा, और अंधा की इंग्लिश होता है ब्लाइंड सिंस चाइल्डहुड। अभी नहीं बताया था कि बचपन का हिंद, बचपन का सिंस लिखेंगे, है ना। अब देखिए ये इतना इंपॉर्टेंट ट्रांसलेशन लिखा हुआ है, जैसे छब्बू के छत पर छः छुछुंदर छः दिनों से छुछुआ रही है, मान लीजिए ट्रांसलेशन है छुछुआ रही है, छब्बू के छत पर छः दिन से छः छुछुंदर छुछुआ रही है। तो मान लीजिए कि छः छुछुंदर का इंग्लिश हो गया सिक्स मोल्स, और सिक्स मोल्स के साथ लगेगा have been, और छुछुआना के इंग्लिश होता है squeaking for six days on Chhabbu छत इन छपरा। मान लीजिए छपरा में छबू के छत पर छः छुछुंदर छः दिन से छुछुआ रही है का ट्रांसलेशन ये हो गया, ठीक है ना। तो आप सीखे कैसे बना, है ना। जैसे मान लीजिए यहाँ लिखा हुआ है तुम दो दिन से वर्ग में उपस्थित नहीं हुए हो, तो you have not been, है ना, present in the class for two days, इसका ट्रांसलेशन है। जैसे क्या वे लोग एक महीने से मेरा इंतजार कर रहे हैं, तो क्या वे लोग ट्रांसलेशन है, तो have they been waiting for me, have they been waiting for me for a month, ठीक है ना। यहाँ फॉर का प्रयोग करेंगे क्योंकि एक महीना आया है, तो इसका ट्रांसलेशन हो गया। जैसे छत का, छत कहाँ सुबह से चू रहा है, है ना, तो where has the ceiling, ceiling माने क्या होता है, सीलिंग माने होता है छत का निचला सिरा, ठीक है ना, जिसे बना है सीलिंग फैन। सीलिंग फैन आप जानते हैं, ये बहुत अच्छा से जानते हैं, है ना। बिन और लीकिंग का मतलब होता है चूना, सिंस मॉर्निंग माने छत सुबह से कहाँ चू रहा है का ट्रांसलेशन हो गया। हो सकता है आपको ये ट्रांसलेशन थोड़ा टफ लग रहा हो, लेकिन छोटा छोटा ट्रांसलेशन आप लोग बनाएंगे, सीखेंगे, है ना। अब छोटा ट्रांसलेशन के रूप में क्या हो सकता है, जैसे आप एक घंटे से क्रिकेट खेल रहे हैं, मान लीजिए ट्रांसलेशन आ गया, तो you have been playing cricket, है ना, फॉर एन आवर, इस तरह का बनाइए। जैसे आपकी बहन दो घंटा से खाना बना रही है, तो your sister has been cooking food for two hours, ये आपके आपके हिसाब से छोटा छोटा ट्रांसलेशन है, बनाइए, सीखिए। आइए मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे देखिए यहाँ लिखा हुआ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिखा हुआ है she dash blind since childhood. देखिए इसी तरह का ऑब्जेक्टिव, तो हैज बीन होगा, सॉरी have been होगा, हैज बीन होगा, have been blind नहीं होगा, नन ऑफ these होगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, हैज बीन हो जाएगा। तो आप लिखेंगे सी, है ना, और ऑप्शन क्या हो जाएगा B, she has been blind since childhood, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ सेकंड क्वेश्चन लिखा है we you dash waiting for me for an hour, है ना। तो अब आप, आपके सामने ऑप्शन रहेगा have been रहेगा, हैज बीन रहेगा, have been waiting रहेगा, ऑल ऑफ these रहेगा, या एम रहेगा, और उसके बाद से आर रहेगा। यू आर वेटिंग होगा, एम ए वेटिंग होगा, हैव बीन होगा, हैज़ बीन होगा, क्या होगा। तो आप कैसे पता करेंगे कि इसमें क्या होगा? तो देखिए जिस किसी सेंटेंस में यहाँ कहाँ फ्रेंड्स, यहाँ Since for लगा रहेगा, आपको ध्यान देना है, सेंटेंस के फ्रेमिंग पर ध्यान देना है ना। जैसे यहाँ Since for का यूज हुआ रहेगा तो आप समझ लेंगे कि वह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का है, तो उसमें सब्जेक्ट के अनुसार हैज़ have been लगाएंगे और वर्ब होगा तो वर्ब फोर लगाएंगे, या नहीं तो एडजेक्टिव होगा तो एडजेक्टिव लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, हालांकि मैं इसका ऑलरेडी एक तैयार कर दिया हूँ, आप जाके उसका लिंक्स दिया हुआ है टेंस में, उसका सबका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कम से कम ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बताए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट जो आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। ठीक है ना, उसका वो हर हर टेंस पर मैंने क्वेश्चंस दिए हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप जाके वहाँ देख सकते हैं। फिलहाल आपको मैंने बहुत इंपॉर्टेंट बात बताया, यहाँ कॉन्सेप्ट बताया कि जिस किसी सेंटेंस में यहाँ Since for लगा रहेगा आप समझेंगे कि वह टेंस किस में है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। तो फ्रेंड्स चलिए आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ ये क्लास बहुत अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स यदि आप मेरे क्लास को ज्वाइन नहीं किए हैं, आप न्यू हैं, तो इस क्लास को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। फ्रेंड्स अपने दोस्तों को बताएंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you for listening and watching this.